हमने डन करे थे जो टायर थे थोड़े हाई एंड में थे अच्छी क्वालिटी वाले टायर थे तो उसके वैसे थोड़ा सा बजट उपर गया इन्होंने एक लाग का प्राइस दिया था हमें कार्ट रूट के 32 यार के मारे रिम मुझा बेसिकल लिए लिए रिम के साथ स्टील के साथ 2000 की स्टील भी मैं और 30 यार के मारे टायर अशाड़े साथ का एक टायर लिया है जो अभी हमने लिए 66,000 के मारे अलोई है लगवग 31 बैठ रहा था 32 माइनस करें तो एक लाग बैठ लगा बार्गिनिंग मैंने करी है थोड़ी मैं जैसी कर पाया वैसी करी तो अपना जो कहिना कहीं बहुत कहने के बाद नभे में आके बाद बनी है जो कि मेरे को लगा कि दूर आये हम तो इतना खास मेरे को से दे लेके जो भी वीडियो बनती होंगी वह जैसे में मुझे नहीं मता कोई कमेंट नी करूंगा बठाए जो है यह यह नब्यादार में बात बनी है इतनी दूर आये तो वैसे भी जाने का साइंस नहीं बनता इस इस आलस में मैंने यह दलवा लिए दीदी और जीजू त तो आजाना ना आना हो तो आपना देख लेना पर पैसा आपका है वार्गिनिंग आपकी ज्यान रखना आपको तो भाई एक बहुत इंपोर्टेंट चीप में आपको बताता हूं कि अगर आप इस तरीके की अलॉय की बढ़िया वाली दुकान पर आ रहे हो लगवाने दो चीजे ना दिमाग में बिल्कु सेट करके आना चाहिए वो तुम कैसे करो इंटरनेट से करो किसी एक्सपर्ट की जानकरी से करो धके खाके करो अपने इलाके में इत्ती दूर मत आना धकी खाने एक तो आपके जो टायर का साइज है वो फिक्स करके लाओ एक यहां पर आके कि आपको सिर्फ यह देखना है कि कौन सा अलोय बढ़िया लग रहा है उसे लगवाओ और अपना मौज बढ़िया टायम से निकल जाओ हमारा कैल्गुलेशन कुछ इस तरीके से थी चे बज़े निकल जाएंगे बारे बज़े पहुच जाएंगे दो घंटे में लगवा ल अब बज़े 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 लिगडएंगे कद पहुचेंगे कुछ पता नी तो इनका हिसाब है ऐसा अगर ऐसा नहीं चाहते तो उपनी वर्किंग करके आओ और बज़ेट हिल गया बहुत बढ़िया वाला तो जाती बेर रोटी में मरसीब होंगी ना होंगी यह मुझे कंटेंट मिल गया इस बाहने अपने भी थोड़ा सा घर चल गया ब्लोग सा एक बनी गया बाकि मैंने जो बोला ध्यान लगना तो भाई अब यहां पर सीन के आया ना यहां पर यह वाला जो हब होते हैं इसको कर रहे हैं रेड और अपना जोन सा भाई रेड करेगा उसकी द दिखाता हूं कि मैंने भी कई सारी वीडियो देखी तो कुसी को दिखाए नहीं तो इतना बड़ा जो नॉर्मली यहां पर टार फिट बैठता है इसमें उसमें कटिंग होती है और कटिंग कैसे होती है वो दिखाता हूं बाकि लॉंडा लिया इस परे चल भी नड़के करत पड़िया इस प्रेस पर एक आपको लुकेंट फिली पता चल जाएगा कि रेड़ कलर होके कैसा लगता है तो कुछ ऐसा अंदर का ये लगेगा इस ब्रेक टो पर तो स्प्रेजारास से कुई दिख्यत नहीं है नहीं हो छोड़ी आईजी ब्रेक मानेंगा जनरली पेपर वगेरा लगा लेते हैं कुछ इस पर दूसरे पार्ट पर इसकी चीटे पेंट पर ना जा रही हो इधर ना अब भाई प्लान में एक और चेंज आया चेंज यह है कि जो टारम डलवा रहे थे इसमें कटिंग हो रही थी तोड़ी दिनके लिए जिसके लिए मैंने इने कन्वेंस कर लिया था कि अन्दर से चेक करा कि कटिंग कितनी है तो इनका दिल दहल गया और बोले कि मेरी गाड़ी इतनी नहीं कटनी चाहिए मिनको दल लग रहा है तो फिर से हम वापिस कूद के छोटे प्रोफाइल वाले टायर पर आ गए हैं थोड़ा और मतलब टायर की जो हाइट होती है ना 275 कितना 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 45 आर 20 ठीक है जो टेकनिकल है उने समझ में आएगा टायर के वैर में जिने नहीं आ रहा भाई कोई दिक्कत ना भी हाँ है तो यह तो बतानी पुटेगी ना ठीक है तो बस तो फिर आपने क्यों करा खेला यह गाड़ी के साथ कोई छेड़गानी नहीं होगी हाँ गाड़ी दी को जब का लागत लागहां यहाँ फिर लगाने राई रहले कि शेड़खानी नहीं को दो पत्ति कर रहे नहीं कहले अदमी को बेकुर्भ समझोता हूँ तो आगे की राधी की चाहदर को ने लिग ने लिगा है कर दिए हो दिक्कत नहीं हम तो भी आ तो मैंने भाई शे पूच्छा इसके उमर से मैं गाई यह वाला बड़ा नहीं ड़वा रहे हैं तो फ्राइसिंग में इस्वाएगा तो उजने ने कह दिया तो यह जोटा दुबाओं तो 1500 कम का होगा और बड़ा दुबाओं तो 1500 जादा फागा ठीक है फिर मैंने सेल्समान से बोला है अगला पतनी आकनाकर में क्या बात हुई वो गुमाधिया चाहरे थे कि जो पेइमेंट में फिक्स होगी है तो कम करने के बाद भी रहे ज्यादा हो ना हो वार्गिनिग ना हो तो इसी जोगा थोड़ा ध्यान रखना कि आपके साथ ऐसा नहीं है कि बहुत जादा ट्रांस्पेरेंसी वाला सीन है अपना तो देख लेना मतला इसा थांस्पेरेंसी 100 परसेंट आपको नहीं मिलती है तो ध्यान लेना कि आप दुकान पे आ हो किसी घर पे नहीं आ रहे मतलब भीएव को ऐसे करेंगे जैसा है आपके साथ बहुत जादा ट्रांस्पेरेंसी है तो कुछी पर थोड़ा सा थोग बजा के बार्गिन करोगे तो ज्वादा बढ़िया रहे है बिना पैसे की विलोगिन तो देफो ऐसी हो आपके बादार पना टायर है और टायर का थाईज है कि शबढ़ तो परदार जी ने रेटी कर देए मामला बिल्पिल सट दो कि को जबड़ने चाहिए कि कि को भीए प्रदेश्तकिर आई कर ना वार्ट फॉक्ज ए कि अ ऐसा लगेगा गाड़ी मजय को यह विखते लिए करगों कि पक्षा और छिए और जी रोज अध्य लिए प्रक्षा श्राइब हो गया एक टोकर प्र चल्डश वह का छू ते अजटा भीक तेस्माइट माथ लिए अधेक चेया आधेया एक बा कि लिटिल बिट करप्शन है बठ है इंडिया कि क्या आपको लगता है दिल्ली में इससे कम करप्शन है डिल्ली का एक्स्टू वाला इससे कम करप्शन करता या डबल करता कि डबल कि क्या यही होती है असलिए बिना पैसे लिए विलोगिंग क्या कहना चाहेंगे आप हम लोग नॉर्मल एक्सपीडियंस शेयर कर रहे हैं आपके साथ मतलब यह कोई इसने बड़े यूट्यूबर तो है कि कोई हमें बुलाए और वो करें बड़े को हम किसी से चोटे में यह पर बड़े वाली बात है हम पैसे लीके पैसे काम करते है अपने ठन में आगे अलगा के और जो रवियू आता है न वो बैस्ट होता है दूसरे के धन लेंने रवियू नहीं होता वह ब्रमोशन ओर है YOUR बड़ नहीं भखन पुप रियाथ्टथा है मेरी जवान है तो भाई यह अपनी काम तरना चालो हो गया यह अपना चोटा भाई है कहा का भाई तो पती है यूपी जी यूपी अलाबाद बोले करें क्या नाम है क्या पर्चम नाम तकड़ा ले रहा दो पर्चम नाम है तो यह कुछ अप ऐसा लग रहा है और अभी जैक पर गड़ी अच्छा लगेगा और माल लिया लोंडा पर्चम लहरा दो पर्चम है पर्चम भाई अब लहरा देगा इंटायरों को और गणा देगा इसका जाज वाई बड़ी आसी लग रही है अपनी गार्डी मेरे वीव यह देखो कैसे लग रही है अभी नीच उतर जागी जब पता पड़ेगी कि कैसा हिसाब है बाकि यार मेरे को तो देख पैसा लगे तो हैं पर पैसा वसूल से भी लग रहे हैं तो अल्टिमेट लूप आ रहा है हुआ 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 है हुआ है तो भाई फाइनली तो भाई फाइनली अन्ली अन्विवील होएगी अपनी गार्डी अब यह ना ऐसी को लग रही है बीस इंची के अलॉइड अलकेस में और बीस इंची हाला कीस में को दिखने दें अब यह कुछ तरीके की लुकार यह गाड़ी की तो भाई अभी जो लग रही थी ना साइड में वह दिखाता हूं कि दिल्पुल नहीं एग रही है कि अधायर बचना है और दूसरे साइड घुमाने पे भी टायर बचना है तो कोई दिक्कत की बात है नहीं पर लगरी तगड़ी है अब के तो भाई अभी चलो एक लुक दिखा देता हूं गाड़ी का किस तरीके से एक ओबर वाल लुक आ रहा है चलती हुई का अधालना देता है तो भाई अभी चल दिये अपना घर की तरफ और लाइट चल गी तो भाई चल दिये अपना घर की तरफ यह मोदी जीवाई लाइट है जौन सिक लाइट हो मोदी जीवाई बैठते हैं तो अब देखते हैं पहले थोड़ा सा होल्ट है खाने पीने का और हमने दिन में निकलने का प्लान होना आया था रात कर लिए हमने भाई कोई नहीं यह त तो भाई तके खाते खाते तो भाई अभी आगे हैं यहां पर हम लोग सोनी पर पहुंच लिए यहां पर चाय भाई पीने के लिए रुके हैं कि फोड़ा सा नीन वीन सी आ रही है वो खुल जाएगी बाकी मैं हमेशा प्रेफर करता हूं यहां पर आना गोल्डन अट पहले भी हमने गोल्डन पी खाया था पंजाब में भी और यहां पर प्रेफर करता हूं आदमी बड़ी आए तो मुझे रहागा बड़ी लगता है किसाना अन्दोलर में नहोंने काफी हेल्प परी थी किसान होगी हमें भी हेल्प करनी चाहिए जो भी है मेरा कि मुझी लगती है तो भाई रात थोड़ा लेट होगे थे आने में और तक गेते अब भी मेरात आगे साथ पांच बजे हम सुबा पहुंचेगा झाल